दोस्तों अगर आपको भी CID शो देखना पसंद है और आप CID के धाकर इंस्पक्टर, इंस्पक्टर दया और इंस्पक्टर शेया की जोड़ी को देखना पसंद करते हैं तो सबसे पहले इस बीडियो को दिल से लाइक कर दीजिए दोस्तों आज के इस बीडियो में हम बात करेंगे इंस्पक्टर दया और शेया की शादी के बारे में और क्या उनका एक बच्चा होने बारा है सब कुछ दोस्तों आपको इस विडियो में बताने जा रहा हूँ तो विडियो को आन तक जरूर दिखेगा दोस्तों लेकिन उससे पहले आप सबसे एक छोड़ी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर नए आए हैं या फिर आपने अभी तक हमारे चैनल अपिम पिक्सल्स टीवी को सबस्क्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लिजिए सबस्क्राइब और साथ पर जो बेल आइकन यानि कि जो घंटी का बटन है नीचे उसे दबा के औल सिलिट कर ले ताकि हमारे आने वाले सारे नए वीडियो के नोटिफिकेशन्स आपको मिलते रहे जब भी हम कोई नए वीडियो अप्लोड करते हैं तो दोस्तों इंस्पक्टर दया और श्रया की लफ स्टूरी के बारे में आप सबको पता ही होगा जब से CID की शुरुवात हुई है और जब से इंस्पेक्टर श्या के एंट्री होई CID मैं और दया की लाइप में तब से दया जो है वो इंस्पेक्टर श्या को बे इंतहा प्यार करते हैं इसके बारे में दोस्तों आपने CID के Season 1 में देखा ही होगा तो अचानक से जब CID का सीजन वान बंद हो गया तो हम जिसे CID के लोयल फैन से जो की CID शोग को देखना काफी जादा प्रसंद करते हैं उन सब के मन पर मायूस ही चाह गई और ऐसे में दोस्तों मेरा डिमांड यह है कि CID का सीजन टू जल से जल आना चाहिए अगर आप भी दोस्तों मेरे बात से सहमत है और चाहते हैं कि CID का सीजन टू जल से जल टीवी वर वापस आ जाए तो आप लीचे कमेंट बॉक्स में CID लिखकर इस वीडियो को सपोर्ट करिए तो दोस्तों बहुत जल सीजन टू के आने वाल एपिसोड में आपको इंस्पेक्टर दया और श्रया की शादी देखने को मिल सकती है और साधी के बाद इन दोनों का एक बच्चा भी होने वाला है जो कि आपको बहुत जल सीाईदी के सेजन रुखे एक एपिसोड में देखने को मिल सकता है तो बादी कadores निकल के सामने आ रही है दोश्थों तो CID में होने वाला है दया और श्रया की शादी तो दोस्तों CID में शादी हो रहा है तो ऐसे बिना किसी रुकावत के यह शादी तो नहीं हो सकता तो शादी में आने वाली है काफी सारी अर्चन है काफी सारी रुकावते तो दोस्तों आप लोग नीचे कॉमेंट करके जरू मैं मिलता हूँ आप सबसे अगले वीडियो में